नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की एक और भर्ती के बारे में। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लेटेस्ट रैली जे सी ओ आर, यहाँ पर हम इसके लिए क्लिक करेंगे तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। यहाँ पर मैं आपको यहाँ इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आपकी जो फिजिकल रिक्वायरमेंट है वो आपको मैं बता देना चाहता हूँ। उसके बाद में हम बात करेंगे आगे की डिटेल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर ये जो भर्ती है वो 4 जनवरी 2021 से 31 जनवरी 2021 के बीच में होनी है। इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो हैं वो 14 नवंबर 2020 से 28 दिसंबर 2020 के बीच में ओपन हो चुके हैं। तो इसका मतलब अभी आपके पास में काफ़ी सारा टाइम है, आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन सी ट्रेड के लिए क्या-क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन, क्या-क्या फिजिकल रिक्वायरमेंट मांगी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी, तो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए जो आपकी एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होगी। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना अनिवार्य है। और हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और आपका जो वेट है दोस्तों, जिसमें मैंने एक पहले भी वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि इंडियन आर्मी में जो है वो अब वेट में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर दिया गया है। तो आज मैं उसके लिए आपको फिर से बता देता हूं दोस्तों, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने वेट के बारे में डिटेल में बताया है तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इंडियन आर्मी में अभी वेट में बदलाव कर दिया गया है, मिनिमम बावन के जी वेट कर दिया गया है यहाँ पे। और अगर आपकी एज साढ़े सत्रह से बीस साल के बीच में है तो आपका तिरसठ के जी वेट हो, होना चाहिए, मतलब तिरसठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर तिरसठ के जी से ज़्यादा है तो आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में बीस प्लस बीस साल एक दिन से लेके आपका जो आगे इक्कीस साल तक आपकी जो एज मतलब आपकी एज है तो उसके हिसाब से आपका जो वेट होना चाहिए वो छियासठ पॉइंट फाइव के जी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चेस्ट आपका सतहत्तर सेंटीमीटर और आपको क्लास टेंथ सिंपल पास होना चाहिए। प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 45% मार्क्स होने ज़रूरी है और आपके किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। मतलब, मतलब आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज होगी वो 45% और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल। सोल्जर टेक्निकल के लिए आपको साढ़े सत्रह साल से तेईस साल के लिए एज लिमिट है। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए।
उसके बाद में दोस्तों आपकी जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर और आपका मिनिमम वेट है जो वो 52 केजी होना चाहिए, ठीक है। चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपको सोल्जर टेक्निकल में अप्लाई करने के लिए आपके पास में ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम जो है वो आपने पास किया हो और आपके पास में English, math, physics, chemistry subject, ये चार सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है। उसके बाद में चलते हैं दोस्तों हम यहाँ पर सोल्जर टेक्निकल एनए के, जो कि एएमसी में होते हैं, आर्मी मेडिकल कोर। तो अगर आप सोल्जर टेक्निकल एनए की भर्ती देखना चाहते हैं तो आपकी एज लिमिट सेम है एज टेक्निकल, साढ़े सत्रह साल से तेईस साल। डेट ऑफ बर्थ भी आपकी सेम है, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में। हाइट आपकी यहाँ पर 170 सेंटीमीटर है, वेट आपका मिनिमम 52 केजी होना चाहिए और मैक्सिमम वेट आपका 66.5 केजी होना चाहिए। चेस्ट आपका 77 77 सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने के बाद में आपका चेस्ट जो है वो 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना जरूरी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए विद फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से। तो अगर आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में आपने इंटरमीडिएट पास किया है और आपकी ओवरऑल परसेंटेज 50% है और आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 40% से मार्क्स कम नहीं है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आती है दोस्तों सोल्जर क्लर्क और स्टोर कीपर। यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जिनकी हाइट कम है एक सौ बासठ सेंटीमीटर, जो भी किसी भी जॉब में अप्लाई नहीं कर सकते, उनके लिए यहाँ पर बहुत बड़ा मौका है आर्मी में भर्ती होने का। एज लिमिट आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। उसके बाद में आपका जो हाइट है वो एक सौ बासठ सेंटीमीटर और आपकी जो मिनिमम वेट है वो 47.2 होना चाहिए। यहाँ पर बहुत बड़ी बात है दोस्तों, मिनिमम वेट जो है वो यहाँ पर हर ट्रेड में 52 केजी मांगा जा रहा है। यहाँ पर आपको हाइट में और वेट में बहुत ज़्यादा छूट मिल रही है। यहाँ पर आपका 47 सेंटीमीटर ओनली अगर वेट है तो अभी आप पास हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आता है आपका चेस्ट, जो कि 77 सेंटीमीटर होना आपका अनिवार्य है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको पीसीएम ग्रुप से आपके पास में इंटरमीडिएट की डिग्री होनी ज़रूरी है। ओवरऑल परसेंटेज आपकी 60% होनी चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 50 मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आती है दोस्तों आपके यहाँ पर soldier tradesman all arms tenth pass, ठीक है। यहाँ पर हम टेंथ पास ट्रेड्समैन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो एज लिमिट होगी आपकी वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होगी। हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर, वेट आपका मिनिमम 52 केजी, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपको क्लास टेंथ सिंपल पास होना अनिवार्य है। उसके बाद में आपको किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में दोस्तों 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों soldier tradesman all arms eighth pass. तो अगर आप आठवीं पास हैं और आर्मी में जाने का सपना देख रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है दोस्तों। अगर आपकी एज साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में है तो आप इस भर्ती में जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि आप इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों सबको सेम दिया गया है। आपकी जो एज है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल, हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर, वेट मिनिमम आपका 52 केजी, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर मिनिमम और यहाँ पर आपका दोस्तों क्लास एट सिंपल पास होना चाहिए, जिसमें आपके किसी भी सिंगल भी सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। तो अगर आप आठवीं पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट हुआ करे जो कि मैं वीडियो में कवर नहीं कर पाया हूं, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछा करिए। आपने देखा होगा दोस्तों, जब भी आपने कमेंट किया है तो मैंने आपके कमेंट का रिप्लाई किया है, ठीक है। और मैं कभी भी फेक रिप्लाई नहीं करता। अगर मुझे नॉलेज नहीं है तो मैं उसको नेट पे छान के या फिर किसी से भी पूछ के मैं आपको बताता हूँ। लेकिन जब भी मैं आपको जो भी जानकारी दूंगा पूरी की पूरी मैं आपके लिए एक्यूरेट जानकारी दूंगा, ठीक है। तो आप कमेंट करने से घबराइए ना करें। अगर आपको कहीं पर भी डाउट हुआ करे तो आप मुझसे कमेंट करके, वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका काफ़ी सारा डिटेल दी गई है। यहाँ पर आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जिसके लिए आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर पार करते हैं तो। और आप अगर उसी रेस के लिए 5 मिनट इकतीस सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक अगर आप पास करते हैं तो आपके लिए 48 मार्क्स दिए जाएंगे। पुलअप्स होंगे उसके बाद में 10 पुलअप्स पे आपको 40 मार्क्स दिए जाएंगे, 9 पुलअप्स पे आपको 33 मार्क्स दिए जाएंगे, 8 पुलअप्स पे आपको 27, 7 पे 21 और 6 पे 16 मार्क्स दिए जाएंगे। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर आप 5 मिनट 45 सेकंड तक अपनी रेस पूरी करते हैं और आप 6 पुशअप सॉरी पुलअप्स मारते हैं तब भी आप पास हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में आपका 9 फीट डिच और जिग जैग बैलेंस होगा, जो कि आपको केवल क्वालिफाई करना होता है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो में। अगर आपके लिए यहाँ पर कोई भी डिटेल चाहिए तो मुझसे आप पूछ सकते हैं। ये जो Notification है इसको आप हमारे Telegram channel Shiva online classes से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मैं आपको एक बार फिर से दोहरा रहा हूँ, आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछें, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी अपना कमेंट जरूर कर दिया करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आप देखेंगे मेरे चैनल पर आपके लिए जीके की वीडियोस भी मिलेंगी और गवर्नमेंट जॉब अपडेट की, लेकिन मैं दोस्तों केवल डिफेंस की जॉब की अपडेट देता हूं आपके लिए, ठीक है। डिफेंस में आपके किसी भी डिफेंस में आपकी जॉब निकलेगी तो मैं आपको सबसे पहले आप हमारे चैनल पर देखेंगे, और उसके रिटन एग्जाम की तैयारी करने के लिए मैं आपको अच्छे और सेलेक्टिव क्वेश्चंस भी लेकर आता हूं जीके के, जिससे आपके लिए रिटन एग्जाम की तैयारी भी आप साथ साथ करते रहें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।